हमारे साथ इस वक्त बादशीत करने के लिए सारन रेंज के डियाई जी हैं, छपड़ा के जनता बजार में निशा उपाध्याय के उपर गोली चली थी, जो की लोग गाई का है, और उसके बाद बुरी तरह से गायल हो गई है, पटना में उन्हें रिफर कराया गया है, सर क्य क्या पुरी घटना की जनकाड़ी और क्या पुरी घटना होई है? क्या इलाज कराया गया है और वो अभी खत्रे से बाहर हैं, इस सम्मन में जनता बजार थाना अंतरगत, फाइरिंग आयोजन करता है वंग अन्न के विरुद, सुसंगत धाराओं में प्रात्मी की दर्ज की गई है, पुलीस के द्वारा लगातार चापामारी की जा रही है, और अभ्युक्तों की गिरफतारी और सस्त्र की बरामदगी का प्रियास किया जा रहा है, सिग्र ही गिरफतार कर लिया जाएगा। की गई है, और लगातार चापामारी की जा रही है, यह 30 मैं की घटना बताई जा रही है, तीस मैं की रात्री की घटना बताई जा रही है, यह मतलब वीडियो भाइरल होने के बाद पुलीस को सुच रही है, अब यह तो पुरी जानकारी में नहीं है, लेकिन पुलीस को जा भी किस देकि लेखर है और क्या कारवाई कर रहे हैं याक। लाइसेंसी होगा तो उनका लाइसेंस भी रद ततकाल कराया जाएगा और गैर लाइसेंसी होने पर तो सुसंगत धाराओं में प्रावधान के अंतरकत प्रत्म की दर्ज की जाएगा। कारवाई की जाएगी आसुतोस नाथ एबीपी न्यूज छप्रा सारन विहार।